जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल डिफेंस हेल्पर में। दोस्तों हम आ चुके हैं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों बताएंगे Airforce Result और new vacancy के बारे में। देखिए दोस्तों, Airforce Result अभी तक नहीं आया है। देखिए दोस्तों, हमने क्या मेल किया था और new vacancy और रिजल्ट डेट के बारे में भी complete जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और Telegram Channel और Telegram group को ज्वाइन नहीं किया तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा Telegram group और Telegram Channel का। Telegram group को किसी भी डिस्कशन के लिए ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों जो भी वैकेंसी के नोटिफिकेशन और जो भी फॉर्म वहां पे होते हैं पीडीएफ सबसे पहले सेंड कर दिए जाते हैं और रोजगार समाचार पत्र भी जो new vacancy आती रहती है सारी जानकारी टेलीग्राम पर मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को देखिए दोस्तों, Indian Airforce और रिजल्ट के बारे में सबसे पहले जो हमने ईमेल किया था वो आप लोगों को दिखा देते हैं कि हमने क्या ईमेल किया था और उसका रिप्लाई क्या आया है। तो चलिए मैं आप लोगों को वो ईमेल दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमने क्या ईमेल किया था। यहाँ पर इसके जो ऑफिशियल ईमेल है वो आप लोग जानते होंगे कि C A S B I A F dot C T A C dot in, इस पर हमने ईमेल किया था। और देखिए ईमेल क्या किया था इस पर, ये देखिए, sir when will be the new Indian Air Force vacancy come, sir will the Air Force not complete it requirement cycle this year start to 2021 vacancy also not come, sir I just want to ask that do we not have the right to join Indian Air Force, do you we not have to right to serve Mother's India, sir if the answer is administrative reason then please do not uh, the reason for the administrative reason, please also tell us the this. यानी कि दोस्तों हम अब चलिए इसको complete आप लोगों को हिंदी दिखा देते हैं। हम दोस्तों हमें ये पता था कि इनका रिप्लाई क्या आएगा, तो यहाँ पर देखिए मैंने इसलिए पहले ही ये एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न का यहाँ पर लगा दिया है। तो इसका चलिए मैंने पहले हिंदी इसका आप लोगों को दिखा देता हूँ कि इसका मतलब क्या हुआ। देखिए दोस्तों, हमने इसका ईमेल आप लोगों को देखिए हिंदी में इसका मतलब क्या होता है। देखिए सर, इंडियन एयरफोर्स की new vacancy कब आएगी, सर क्या इंडियन एयरफोर्स इस वर्ष, इस वर्ष अपना रिक्वायरमेंट साइकिल पूरा करेगा, स्टार्ट टू 2021 वैकेंसी भी नहीं आई, सर क्या मैं केवल यही पूछना चाहता हूं कि क्या हमें इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करने का अधिकार नहीं है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसमें जो इसका रिक्वायरमेंट सर्कल होता है वो इसने पूरा नहीं किया, तो इसलिए मैंने ये लिख कर सेंड किया था। उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपका उत्तर प्रशासनिक कारण है, हमें पता था दोस्तों कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न ही रिप्लाई देने वाले हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पर पहले ही लिख दिया था कि सर अगर आपका उत्तर प्रशासनिक कारण है तो कृपया उस प्रशासनिक कारण में कौन से कारण हैं यह बताने की कृपा करें। यानी कि दोस्तों हमें पता था कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न ही बताएंगे, तो उस एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न में कौन सा रीज़न है ये भी हमें बताना चाहिए, बट उन्होंने ये नहीं बताया, तो हमने ये मेल किया था। अब देखिए दोस्तों उनका रिप्लाई क्या आया है ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये देखिए दोस्तों उनका रिप्लाई क्या आया है, वही फिर सेम टू सेम वही रिप्लाई आया है जो कि इनके इंडियन एयरफोर्स के साइट पर दिखा रहा है। यहाँ पर देखिए, due to administrative reason conduct of enrolment of the airman of the intake to twenty twenty one result और यहाँ पर इनरोलमेंट के बारे में, जबकि दोस्तों यहाँ पर आपने मैंने जो आप लोगों को दिखाया, यहाँ पर मैंने जो है वो इनरोलमेंट और रिजल्ट के बारे में पूछा ही नहीं था, मैंने केवल new vacancy के बारे में पूछा था। आप लोग यहाँ पर देखिए, मैंने केवल new vacancy के बारे में पूछा था, आप लोग ईमेल में देख सकते हैं, मैंने रिजल्ट और इनरोलमेंट का कहीं जिक्र भी नहीं किया था, फिर भी इन लोगों ने केवल जो साइट पर अपडेट आया है वही दिया है इन्होंने रिप्लाई, यानी कि ये ईमेल को भी नहीं रीड कर रहे हैं। कोई भी, यानी कि उनके पास ईमेल जाता है चाहे जिससे रिलेटेड हो, वो केवल यही कॉपी पेस्ट करके सेंड कर देते हैं। यानी कि इनको कुछ रीड रूट करना नहीं है, बस क्या कोई प्रॉब्लम नहीं सुननी है, बस इनको केवल एक ही दिखाना है प्रॉब्लम कि ड्यू टू एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न। बाकी यही देखिए यहाँ पर यही रिप्लाई आया हुआ है। ये लोग तो ईमेल भी नहीं चेक कर रहे हैं कि पूछा क्या जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए इन्होंने जो रिप्लाई दिया वो इसमें new vacancy का कहीं भी जिक्र भी नहीं किया गया है। तो आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों कि किस प्रकार से यहाँ पर धोखा किया जा रहा है हम लोगों के साथ। तो चलिए दोस्तों जो भी रिप्लाई आया था हमने आप लोगों को बता दिया है। बाकी इंडियन एयरफोर्स के new vacancy और रिजल्ट के बारे में तो कुछ भी कहा ही नहीं जा सकता, क्योंकि दोस्तों आज जनवरी 24 हो गया, फिर भी अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है रिजल्ट और new vacancy के बारे में। तो चलिए हमने जो भी था आप लोगों को बता दिया, बाकी आप लोग समझ सकते हैं कितना बड़ा धोखा किया जा रहा है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।